जम्मो कश्मिर की 24 विदान सबाज सेटों पर वोटिंग जारी है तगली सुरक्षा के पेश मत्दान हो रहा है जम्मो कश्मिर में सुबे 9 बजे 11.11 ग्यारा फिस्दी मत्दान वाहे किस्टवार में सबसे जादा 14.83 प्रतिश्यत वोटिंग हुई है इसराल की प्रधानमती बेंजा में नेतन्याहू अपना अमेरिकी दोरा रद्द कर सकते हैं उन्हें 27 सितनबर को न्योग जाना है नवापली के दामाज समिर खान मुंबई के कुला में एक कार दुरखट नामी गंबेरुप से घाल होके हैं लिबनान में हुए पेजर धमाको कुल लेकर अमेरिका ने कहा है कि धमाको में वो शामिर ने था और ना है इसके बारे में उसे पहले से कोई जानकारी थी कुलकाता की आरजे कर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में रेप और हत्या की मामले में सिबियाई की पाच सदस्य टीम ने पिडिता की घर का दोरा किया फिलिस्तिनी शिक्षा मंत्राले का कहना है कि 7 अक्टुमबर से लेकर अब तक गाचा पट्टी और कबसे वाले वेस बैंक में इसराली हमलों में 11,000 से जादा चात्र मारे गए है लिबनान में हिजबुला के सदस्यों के पेचास में हुए सिरियल ब्लास में 9 रोगों की मौत रोकी है मनेवालों की हिजबुला सांसत का बेटा भी शामिल है प्रदानमंदी नरिंद्र मुदी आज जम्मो कश्मिर दौरे पर रहेंगे जहां श्रीनगर में चनावी राली को संभुदित करेंगे और पेचेपी उमिद्वार के लिए वोट मांगेंगे वितमंत्री निर्बना सितारमन एनपियस वासिल योशना का शुभारम करेंगी कॉंग्रेस निता सचिन पारलेट जम्मो कश्मिर के पूछ रासोरी और जम्मो सेटी में प्रिचार करेंगे नौकरी के बतले जमेन मामले में डालू और तेजस्वी को तलब करने की आदिश पर सुनवाई होगी हर्याना चुनाव को लेकर कॉंग्रेस आज घोशना पत्रत जारी कर सकती है संजराउत ने दावा किया है कि राहुल गांदी की खिलाब साजिष की जारी है उनकी जान को खत्रा है ठाने के भिवन्डी में गनपती विसरजन के दोरान पत्र तरफे की जानी को लिकर जमकर हंका माहवा पर इसने सिती को न्यांदरित करने के लिए दाठी चार्च किया, कुछ लोगों को हिरासत मिलिया क्या है संजराउत ने कहा कि MPS सहयोगियों की बीच सीट बटपारे पर बाक्षित 18 से 20 सिद्न पर तक होगी तीन दिनों तक लगातार बैठक होगी केंदर सरकार में मंतरी रामदास आठफले ने कहा है कि पासपूर्ट रद्द की जाने की बात राहुल कांदी विदेश में भारत का अफमान नहीं कर पाएंगे रामदास आठफले ने कहा कि अजित पवार ने महागट बंधन को कोई लुकसान नहीं पहुचा है जो 17 सेटी आई है उनमें अजित पवार की भी हिस्सितारी है बात यह शेयर बाजार की आज कमजो शिर्वात हुई है और बाजार खुलते ही शेयर बाजार में आईटी स्टॉक में बड़ी गिरावट देखी चारी है यह थी आज की टॉप 20 खबरे खबरों का सिलसिला यो ही चलता रहेका आप देखते रहे इन बिसेंद्यूस नमस्कार